हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP ANM GNM cut off के बारे में। तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि अगर आपने UP ANM जीएनएम का जो फॉर्म होता है मेरिट बेस से जिसमें सिलेक्शन होता है, हाई स्कूल और इंटर की मेरिट में अगर आप फॉर्म भर चुके हैं और आप वेट कर रहे हैं कि आखिर में हमारा इतने परसेंटेज है, क्या हमें कॉलेज मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा, तो जीएनएम वाले स्टूडेंट ध्यान दें, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। आपको पता चल जाएगा कि आपका सिलेक्शन यहाँ पर होने वाला है कि नहीं होने वाला है। वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखते रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जैसे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जितने भी स्टूडेंट ने UP GNM merit based form भरा है या भर चुके हैं, वो अब लगातार इंतज़ार कर रहे हैं कि आखिर में कब लिस्ट आएगी और लिस्ट में हमारा नाम आएगा। उससे पहले आपकी जानकारी के लिए कि बता दें कि सीटें सीमित हैं, चाहे वो एएनएम की हों चाहे वो जीएनएम की हों। हालांकि एएनएम की सीटें जीएनएम से काफ़ी ज़्यादा है और यहाँ पर जो जीएनएम की बात करें तो वहाँ पर चाहे जेंट्स हो या लेडीज, जो दो, दोनों प्रकार के स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर जी एएनएम की बात करें तो एएनएम में केवल फीमेल स्टूडेंट ही अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर ए एएनएम की सीटें काफ़ी ज़्यादा हैं और जीएनएम की सीटें एएनएम की अपेक्षा बहुत कम रखी गई हैं। हर एक साल लगभग इतनी सीटें होती हैं और जो सारे कॉलेज हैं, आपकी जानकारी के लिए बता दें, वो सारे गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं। यहाँ पर कोई भी प्राइवेट कॉलेज नहीं रखा गया है। अगर आपने ये मेरिट बेस्ड वाला फॉर्म भरा है जिसकी फ़ीस आपसे दो सौ रुपये ली गई थी। तो फ्रेंड्स, आप परसेंटेज की बात करें तो कि कितना परसेंटेज अगर है तो हम श्योर समझें कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये कंफर्म रहिएगा और आप देखेंगे भी, हम वीडियो प्रूफ के साथ देंगे। जब आपकी मेरिट लिस्ट आएगी तो उसमें मेरिट लिस्ट में आप देखेंगे कि 90 से प्लस परसेंटेज वाले लगभग 50 से 60 स्टूडेंट्स आपको लगभग देखने को मिलते हैं। और टॉप जो स्टूडेंट करता है उसका परसेंटेज लगभग 95, 94, लगभग 93 से प्लस परसेंटेज तो होता ही होता है। जब इसका मेरिट फाइनली आएगा तो हम आपको प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि ये देखिए, जैसा हम इस वीडियो में बता रहे हैं फाइनली वैसा ही होता है कि जो टॉप वन मतलब जो टॉप पहला स्टूडेंट होता है इस लिस्ट में, जब आपकी लिस्ट आएगी वीडियो आपको मिल जाएगा, उसमें आप देखेंगे कि पहले दूसरे तीसरे स्टूडेंट की मेरिट पचानवे परसेंट, तिरानवे परसेंट, बानवे परसेंट, और आप अगर ऊपर से टॉप ट्वेंटी या, या टॉप थर्टी देखेंगे तो उनका मेरिट अमूमन 90 से प्लस या 90 परसेंटेज होता है। 90 परसेंट का मतलब हाई स्कूल में भी उनका 90 परसेंट और इंटर में भी उनका 90 परसेंट, यानी अगर आपकी मेरिट इतनी है, हम जानते हैं बहुत कम ही स्टूडेंट की इतनी मेरिट होती है, लेकिन बाय द चांस अगर आपका मेरिट इतना है तो आप तो कंफर्म ही रहिए कि आपको आपका मनपसंद कॉलेज जो भी आपने प्रेफरेंसेस भरा है वही आपको कॉलेज मिलने जा रहा है। क्योंकि आप मेरिट लिस्ट उठा के जब देखेंगे, जब आएगी तो उसमें लगभग 30 से 40 स्टूडेंट इस कैटेगरी के होते हैं जिनकी मेरिट 90 प्लस यानी 180 या 180 से प्लस परसेंटेज होता है। और आप भी जाते, आप भी जानते हैं कि यहाँ पर मेरिट के आधार पर ही सिलेक्शन होता है, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट नहीं कराया जाता है। तो आपकी जितनी हाई स्कूल की मेरिट है और जितनी इंटर की मेरिट है उतनी जोड़ लीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी कितनी मेरिट है, तो ये अंदाज़ा लग जाएगा कि कितने स्टूडेंट हैं जिनकी मेरिट 190 या 185 से प्लस है। और कंफर्म रहिएगा कि यह मेरिट अगर जनरल कैटेगरी की भी है, मतलब अगर जनरल कैटेगरी या जनरल ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं, फिर भी आपकी अगर इतनी मेरिट है तब भी आप टॉप 50 में आने वाले हैं। कंफर्म रहिएगा अगर आप 90 परसेंट हैं हाई स्कूल और प्लस इंटर, और चाहे आपकी कैटेगरी, क्योंकि यहाँ पर कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर यानी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों प्रकार के आरक्षण यहाँ पर प्रदान किए जाते हैं। और ये वर्टिकल हॉरिजेंट हॉरिजॉन्टल आरक्षण क्या होता है अगर आपको नहीं पता हो तो एक सेपरेट वीडियो यहाँ पर चैनल द्वारा प्रोवाइड हो जाएगा, क्योंकि आपकी मेरिट और प्लस आपका आरक्षण यानी आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसके आधार पर ही आपको ये कॉलेज प्रोवाइड किए जाते हैं। क्योंकि 10 परसेंट ई डब्ल्यू एस को भी देना है, 27 परसेंट ओ बी सी को भी देना है, है ना। इतने सारे जो आरक्षण होते हैं उनके आधार पर ही आपको ये कॉलेज प्रोवाइड किए जाते हैं। तो आपने जाना कि अगर आपका दो हाई स्कूल और प्लस इंटर मिला के अगर 180 या 180 से प्लस है तो आप तो 100 परसेंट आपका सिलेक्शन टॉप 50 के अंतर्गत में होने वाला है। लेकिन उसके बाद अगर बात करें कि अगर आपका माना कि 80 परसेंटेज है तो समझ लीजिएगा कि यहाँ पर जो सारा खेल होने वाला है वो 80 और 90 के बीच में ही होने वाला है। बहुत कम चांस होता है कि इससे कम मेरिट जाए, क्योंकि आप जब मेरिट लिस्ट आएगी तो आप देख लीजिएगा कि यहाँ पर लगभग 100, 150 यानी देख लीजिएगा 100, 120 तक जो मेरिट लिस्ट है वो 80 से प्लस परसेंटेज वाले स्टूडेंट का होता है। और काफ़ी सारे ऐसे भी स्टूडेंट आपको देखने को मिलेंगे कि जिनका मेरिट कम होता है, लेकिन वो भी क्योंकि वो ऑलरेडी एनएम किए हुए होते हैं, उन्हें आरक्षण के तहत यहाँ पर जीएनएम प्रोवाइड किया जाता है। तो उनकी अगर बात यहाँ पर छोड़ दें तो नॉर्मल स्टूडेंट जो एएनएम नहीं किए हुए हैं तो वो अगर जीएनएम का फॉर्म भर रहा है, अगर उसका 85 परसेंटेज है हाई स्कूल में भी और इंटर में भी, तो वो कन्फर्म समझे यानी 170 अगर आपकी मेरिट है हाई स्कूल और इंटर को मिला के, तो कन्फर्म रहिएगा कि आपको यहाँ पर कॉलेज मिलने जा रहा है। जीएनएम कोर्स की बात कर रहे हैं हम, इसमें इस कट ऑफ पर एएनएम की कोर्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम जीएनएम की बात कर रहे हैं। 170 प्लस परसेंटेज पर आपको जीएनएम का कॉलेज मिलने जा रहा है और जो टॉप स्टूडेंट आएगा वो 93 से प्लस आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपका कितना परसेंटेज है आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। कन्फर्म रहिएगा, एक दूसरा वीडियो और आने वाला है क्योंकि इतना परसेंटेज सब स्टूडेंट का नहीं होता है। इसमें आरक्षण के तहत आपकी परसेंटेज कभी-कभी कम भी जाती है, उस पर बहुत जल्द वीडियो आने वाला है। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। हाँ तो शायद मत होइएगा क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि स्टूडेंट, अ, कम परसेंट वाले ही भी स्टूडेंट इसमें फॉर्म डालते हैं, हालांकि वो टॉप वन, टॉप बीस या टॉप टेन के अंतर्गत नहीं आते हैं, थोड़ा नीचे आते हैं। लेकिन ये कंफर्म रहिएगा कि 80% से कम अगर है तो आप में, आप इसमें आपके सिलेक्शन का चांस बहुत कम है अगर आपका 80 परसेंटेज से कम है। अगर हाँ 80% से कम है, अगर आप एएनएम इत्यादि किए हुए हैं तो आपको आरक्षण के तहत या फिर आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको मिल सकता है। अदरवाइज हाई कास्ट में, आ, कह सकते हैं ओबीसी या जनरल कैटेगरी में आपको इतना कम परसेंटेज में 80 के नीचे आपको कोई भी यहाँ पर कॉलेज देखने को नहीं मिलने वाला है। Thanks for watching and subscribe our channel. और बहुत जल्द आपको एएनएम का भी ऐसा वीडियो मिलने वाला है कि जिसमें एएनएम का कितना, आपकी कितना परसेंटेज में एएनएम को, एएनएम का कॉलेज आसानी से मिल जाएगा। बहुत जल्द वो वीडियो चैनल पर प्रोवाइड हो जाएगा।